दोस्तों, Facebook Ads का CPM बढ़ जाना सभी फेसबुक एडवर्टाइजर के लिए एक बहुत बड़ी समस्या होती है। CPM बढ़ जाने से आपकी ओवरऑल कॉस्ट बढ़ जाती है और ओवरऑल कॉस्ट बढ़ जाने के कारण आपका जो है ROAS वो गिर जाता है। जिनको CPM नहीं पता उनको मैं बता दूं कि CPM यानी कॉस्ट पर माइल, यानी कि 1000 लोगों को आपका एड दिखाने के लिए, इंप्रेशन दिखाने के लिए फेसबुक आपसे कितने रुपए चार्ज कर रहा है। एक तरीके से किसी पर्टिकुलर टाइम पे पर्टिकुलर एड का आपको क्या रेट पड़ा फेसबुक की तरफ से। दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे क्या क्या वो कारण हो सकते हैं जिनके कारण Facebook Ads का CPM बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और बहुत ज़्यादा लॉस होने लगता है या ROAS आपका कम हो जाता है, और कैसे हम इस CPM को कंट्रोल कर सकते हैं या कम कर सकते हैं। दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं CPM cost per thousand impression, यानी कि 1000 लोगों को दिखाने का रेट आपको इस कॉलम में दिखता है। सभी एड्स के आगे उसका CPM आपको दिखता है। आप देख सकते हैं इसका 110 दिख रहा है, ठीक है। वहीं आप देख सकते हैं किसी का बाईस रुपये दिख रहा है और वहीं आप देख सकते हैं किसी का अंठानवे रुपये दिख रहा है। तो ये आपको रिलेटिव कंपैरिजन करना है अपने एड्स में। दोस्तों, CPM ज़्यादा बढ़ जाने के कई कारण होते हैं। सबसे ज़्यादा मुख्य कारण हो सकता है आपकी ऑडियंस का छोटा होना, यानी कि स्मॉल ऑडियंस। फॉर एग्जांपल, अगर आप किसी भी ऐड के अंदर, एड सेट के अंदर आप जाएंगे तो आपको उसका ऑडियंस साइज दिखेगा इस तरीके से। दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हैं बयालीस करोड़ की ये ऑडियंस आपको दिखाई जा रही है और ये इसमें बता रहा है कि ये गुड है, फेयरली ब्रॉड है। इसी तरीके की आपको ऑडियंस रखनी होती है। अगर यहाँ पे आपको ऑडियंस स्मॉल दिख रही है या स्पेसिफिक दिख रही है तो, तो डेफिनेटली उसका CPM आपको बहुत ज़्यादा पड़ेगा। बेसिकली दोस्तों, फेसबुक से जब भी आप अपनी मनमर्जी के हिसाब से काम करवाने को बोलते हैं, जब भी आप उसको रेस्ट्रिक्ट करते हैं, स्मॉल करते हैं या स्पेसिफिक करने की कोशिश करते हैं, फेसबुक आपसे ज़्यादा रुपये चार्ज करता है और आपका CPM बढ़ जाता है। आप हमेशा कोशिश करें कि आपकी ऑडियंस ज़्यादा से ज़्यादा बड़ी रहे, ब्रॉड रहे। खासतौर पर अब जितना Facebook Ads अपडेट हो गया है, वो खुद भी चाहता है कि आप उसको ब्रॉड ऑडियंस को ही टारगेट करें। इसके हिसाब से अगर आप रिटारगेटिंग करेंगे तो ऑब्वियसली आपकी ऑडियंस जो है करोड़ों में तो नहीं होगी, और अगर आपकी ऑडियंस करोड़ों में नहीं होगी, कुछ लाखों में होगी, तो डेफिनेटली आपको उसका CPM बहुत ज़्यादा हाई पड़ेगा। पर रिटारगेटिंग का एक अलग मकसद होता है और जो अगर आपको कॉस्टली पड़ रहा है तो आपको करना पड़ेगा, क्योंकि रिटारगेटिंग भी इंपॉर्टेंट है। बाकी अगर उसमें अगर आपको CPM ज़्यादा आ रहा है तो डरे ना, क्योंकि वो तो ऑब्वियसली आपने छोटी ऑडियंस रखी है। दोस्तों, दूसरा कारण होता है CPM के बढ़ जाने का हाई फ्रीक्वेंसी, यानी कि किसी कोई भी आपका ऐड जो है लोगों को कई बार दिखाया जा चुका है। जब आपका ऐड लोगों को कई बार दिखाया जा चुका रहता है तो वो उनके लिए उतना ज़्यादा एंगेजिंग या इंटरेस्टिंग नहीं होता है, जिस कारण से फेसबुक आपसे उसके ज़्यादा चार्ज लेने लग जाता है और आपका CPM बढ़ जाता है। ऐसा भी अधिकतर आपको रिटारगेटिंग के केस में हो। अगर आप कोल्ड ऑडियंस को टारगेट कर रहे हैं, बहुत बड़ी ऑडियंस को टारगेट कर रहे हैं, तो ये वाली समस्या हो सकता है आपको ना आए। दोस्तों, तीसरा कारण है कंपटीशन। हो सकता है आपका कोई ऐसा प्रोडक्ट है जिसके लिए आप किसी पर्टिकुलर टाइप की ऑडियंस को टारगेट कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल, आप उन लोगों को टारगेट कर रहे हैं जो कि ज़ारा के प्रोडक्ट्स पहनते हैं या ज़ारा में इंटरेस्ट शो करते हैं, या तो पूमा के प्रोडक्ट्स पहनते हैं या पूमा में इंटरेस्ट शो कर रहे हैं।
और ऐसे ही अगर बहुत सारे लोग हैं जो उसी पर्टिकुलर टाइप के ऑडियंस को टारगेट कर रहे हैं तो और अगर कंपटीशन ऐसे में बढ़ जाता है तो ऑब्वियसली ज़्यादा कंपटीशन के कारण फेसबुक आपको ज़्यादा चार्ज करता है और आपका CPM उस कारण से बढ़ जाता है। तो कई बार आपको ऐसा देखने में आ सकता है कि आपकी कुछ टारगेटिंग आपको बहुत महंगी पड़ सकती है। ऐसी हाई कॉम्पिटिटिव टारगेटिंग को आपको अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि इसमें वैसे भी अगर आपका रिजल्ट आ रहा है या नॉर्मल एवरेज रिजल्ट आ रहा है तो आपको ROAS नहीं मिल पाएगा क्योंकि CPM बढ़ जा रहा है। दोस्तों चौथा कारण हो सकता है स्मॉल लोकेशन को टारगेट करना या तो किसी सर्टेन लोकेशन को टारगेट करना। फॉर एग्जांपल अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके अधिकतर कस्टमर जो है बॉम्बे या दिल्ली से आते हैं या मेट्रो सिटीज़ से ही आते हैं, तो आपने कुछ लिमिटेड सिटीज़ को टारगेट कर दिया या किसी तीन चार सिटी को टारगेट कर दिया या मेट्रो सिटीज़ को टारगेट कर दिया, तो जब भी आप ऐसे लिमिटेड सिटीज़ या बहुत ही लिमिटेड एरिया या लोकेशन को टारगेट करते हैं जिसमें फेसबुक के पास से फ्लेक्सिबिलिटी चली जाती है, जब उसके पास से ये ऑप्शन चला जाता है कि वो और भी लोगों को दिखा सकता है जिनकी प्रोबेबिलिटी थी और जिनको दिखाना शायद सस्ता पड़ता, पर आपकी टारगेटिंग के कारण, आपकी लोकेशन सर्टेनिटी के कारण, लिमिटेशन के कारण फेसबुक उनको नहीं दिखा पा रहा है, तो सर्टेन सिटी या सर्टेन लोकेशन में कंपटीशन बढ़ जाने के कारण भी आपका CPM बढ़ जाता है। तो मेरा यहाँ पे आपके साथ रिकमेंडेशन यही रहेगा कि अगर आपको ऐसा लगता भी है कि किसी पर्टिकुलर सिटी से आपको ज़्यादा कस्टमर मिलते हैं या ज़्यादा रेवेन्यू आता है, तो भी आप जो है उसको ओपन छोड़ें। ओपन जितना ज़्यादा जितनी ज़्यादा लोकेशन एप्लीकेबल या आप सर्विसेज दे पा रहे हैं उस सारी लोकेशन को आप इंक्लूड करें ताकि फेसबुक आपको कम चार्ज करे। दोस्तों पांचवा कारण है सीजनलिटी, यानी कि साल में कई बार ऐसा वक्त या ऐसा मौसम या ऐसा माहौल आता है जिस समय कंपटीशन बढ़ जाता है या जिस समय त्यौहार आ जाता है, सभी लोग सेल चलाने लग जाते हैं। फॉर एग्जांपल दिवाली के समय जो सेल आती है उस समय आपको हंड्रेड परसेंट आपके एड्स महंगे पड़ेंगे। दूसरा एग्जांपल जब नवंबर दिसंबर का समय रहता है, जब ब्लैक फ्राइडे सेल आती है और क्रिसमस वाली सेल आती है, न्यू ईयर की सेल आती है, उस समय आपको डेफिनेटली आपके एड्स बहुत महंगे पड़ेंगे। ऐसे में या तो आप बहुत ही धांसू, बहुत ही यूनिक क्रिएटिव का यूज़ करेंगे तो ही शायद आपको सस्ता पड़ सकता है, अदरवाइज़ आपका जो है सेल वगैरह भी रहेगी, लेकिन कंपटीशन के कारण बहुत सारे लोगों के उसी समय पे ऐड चलाने के कारण, बहुत सारी टारगेटिंग होने के कारण आपको उस समय पे एड्स महंगे ही पड़ेंगे। तो आप ऐसे समय को अवॉइड करें। अगर आपको ROAS नहीं बन रहा है तो ऐसे समय पे आप अपना पैसा बर्न ना करें। दोस्तों छठा कारण है कि कई बार लोग सोचते हैं कि किसी पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म पे ही उनको ऐड दिखाना है। फॉर एग्जांपल वो चाहते हैं कि मैं केवल रील्स में ही ऐड दिखाऊं, कोई सोचता है कि मैं केवल स्टोरीज़ में ही अपना ऐड दिखाऊं, कोई सोचता है कि केवल इंस्टाग्राम की पोस्ट पे ही मैं अपना ऐड दिखाऊं, कोई सोचता है कि मैं केवल फेसबुक पे ही अपना ऐड दिखाऊं, या फेसबुक पोस्ट या रील या स्टोरी। यानी कि मेरे कहने का मतलब अगर आप किसी पर्टिकुलर प्लेसमेंट को टारगेट करते हैं या लिमिटेशन रखते हैं तो आपको ऐड डेफिनेटली महंगा पड़ेगा, क्योंकि फेसबुक चाहता है कि जब उसको जहां जैसा सस्ता पड़े, जो पॉसिबिलिटी दिखे वहाँ पे वो ऐड दिखा पाए। अगर आप उसकी पॉसिबिलिटीज़ कम करते हैं तो फेसबुक का CPM जो है बढ़ जाता है आपके लिए।
दोस्तों, सातवां रीज़न है कि आपका क्रिएटिव हो सकता है बोरिंग हो या एंगेजिंग ना हो। इतने सारे कारणों के अलावा एक कारण ये भी हो सकता है कि आपका क्रिएटिव या तो डल है या एंगेजिंग नहीं है या अट्रैक्टिव नहीं है या बोरिंग है, जिस कारण से लोग उसमें समय बिताना नहीं चाह रहे या उसको अवॉइड करना चाह रहे हैं या उसको कॉन्स्टेंटली इग्नोर कर रहे हैं या उसको स्किप कर रहे हैं। ऐसे सारे कारणों के कारण आपकी क्रिएटिव की रैंकिंग जो है गिर जाती है और जिस कारण से आपका CPM जो है अचानक से बढ़ जाता है और काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। आपको ऐसी सिचुएशन का ध्यान रखना चाहिए और अगर ऐसा कुछ जंप आ रहा है तो आप उस क्रिएटिव को बंद करके कोई नया क्रिएटिव इंट्रोड्यूस कर सकते हैं या तो उस क्रिएटिव की ऑडियंस चेंज करके ट्राई कर सकते हैं। दोस्तों, आठवां कारण हो सकता है नेगेटिव फीडबैक। आपको पता ना हो शायद, लेकिन जब भी आप ऐड चलाते हैं और अगर आप कोई चीज़ सेल कर रहे हैं तो कई बार फेसबुक जो है अपने कस्टमर से रिव्यू या फीडबैक लेता है और अगर उस रिव्यू और फीडबैक में अगर आपको स्कोर अच्छा नहीं मिलता या आपकी सर्विसेज प्रॉपर नहीं रहती, अगर आपकी रैंकिंग एक रेटिंग होती है जो कि गिर सकती है फीडबैक पुअर आने के कारण, अगर ऐसी कोई सिचुएशन बनती है तो उस क्रिएटिव पे भी आपका जो है CPM बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। फॉर एग्जांपल अगर मैं बताऊं कि कई बार ई कॉमर्स वाले जो है अपनी डिलीवरी समय पर नहीं दे पाते, जिस कारण से कई बार जब फेसबुक उनके कस्टमर से फीडबैक लेता है आपने इस पर्टिकुलर पेज से कुछ परचेस किया था तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा, और अगर सामने वाला बोलता है कि डिलीवरी बहुत ज़्यादा लेट थी या किसी भी कोई और कारण बताता है या वर्थ ही नहीं था या एक्सपेंसिव था या कोई भी नेगेटिव फीडबैक देता है, तो वो फीडबैक जो है फेसबुक कंसीडर करता है और उस केस में आपका जो है CPM बढ़ सकता है। दोस्तों, यहाँ मैं आपको एक रिकमेंडेशन देना चाहूँगा, आप कोशिश करें आपका जो भी ऐड है उस पर जो आपका आउटबाउंड CTR है यानी कि क्लिक थ्रू रेट है, वैसा क्लिक जिससे क्लिक करके सामने वाला उस ऐड पे क्लिक करके अगर बाहर आपकी वेबसाइट पे या आपके किसी पेज पे जा रहा है, उस क्लिक का जो CTR है वो अगर टू या टू से ऊपर रहता है तो आपको आपका ऐड अच्छा है, और आपका ऐड अगर अच्छा है, एंगेजिंग है, तो वो सस्ता पड़ने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, आपका CPM बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। दोस्तों, जैसा कि मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, यहाँ पे एक ऐड है जिसका CPM आपको दिख रहा है बाईस रुपये, जो कि काफ़ी कम है इस पूरे कंपेरेटिवली सभी एड्स से अगर हम कंपेयर करें तो। तो ये बाईस रुपये वाला जो ऐड है इसका आप CTR देखेंगे, आउटबाउंड CTR देखेंगे तो 2.28 आ रहा है, जो कि भी कंपेरेटिवली बाकी एड्स में ज़्यादा है। यानी कि अगर आपका आउटबाउंड CTR ज़्यादा है, यानी कि ज़्यादा लोग उससे एंगेज हो रहे हैं और उस पर क्लिक करके कहीं जा रहे हैं, तो उसका CPM आपको बहुत ज़्यादा कम पड़ रहा होगा। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप Facebook Ads या गूगल एड्स की कोई सर्विसेज चाहते हैं, कोर्सेज चाहते हैं, या अगर कोई क्वेरी है तो आप मुझे व्हाट्सएप पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, स्क्रीन पे आपको नंबर दिया हुआ है।